नमस्कार, सबसे बड़ा सवाल देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। आज का सबसे बड़ा सवाल ये है कि क्या लोकसभा चुनाव से पहले चुनावी बॉन्ड की लिस्ट बढ़ाएगी पॉलिटिकल पार्टीज की मुश्किलें। ये सवाल इसलिए क्योंकि एसबीआई कच्चा चिट्ठा खोलने जा रहा है। लोकसभा चुनाव से ठीक पहले सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्टोरल बॉन्ड को अवैध बताया है और स्टेट बैंक की तरफ से मोहलत मांगने के बावजूद 12 मार्च यानी कि आज ही उसे चुनावी चंदे का सारा डेटा चुनाव आयोग के साथ शेयर करने का आदेश दिया गया है। साथ ही ईसी को 15 मार्च तक ये ब्यौरा पब्लिश करने के निर्देश दिए गए हैं। वैसे इस आदेश से विपक्ष के कई बड़े नेता काफी खुश तो नजर आ रहे हैं। राहुल गांधी कह रहे हैं कि इलेक्टोरल बॉन्ड भारतीय इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला साबित होने जा रहा है, जो भ्रष्ट उद्योगपतियों और सरकार के नेक्सस की पोल खोलकर नरेंद्र मोदी का असली चेहरा देश के सामने लेकर आएगा। तो आखिर क्या है पूरी खबर, क्या है सुप्रीम कोर्ट का स्टैंड और क्या है विपक्ष की राजनीति, आज इसी पे चर्चा करेंगे। मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आपका। क्यों राहुल गांधी इतने ज्यादा खुश हो रहे हैं?
धन्यवाद। भाई राहुल गांधी का नया वीडियो मैंने देख लिया।
हम्म।
वो कह रहे थे कि आप कितना जीएसटी देते हो, जीएसटी कहाँ जाता है, वो कास्ट सेंसस कर लेने से सब कुछ मालूम चल जाएगा। तो जिस व्यक्ति का आईक्यू लेवल ये हो और कोई कुछ भी लिख करके दे देता है, वो ट्वीट कर देते हैं, वो तो अपने से भी ट्वीट नहीं करता है, वो वो दिल्ली में बैठे हुए हैं यहाँ पे जेएनयू के घटिया हिंदी के जानकार सब, वो तुकबंदी करते हैं। क्रोनोलॉजी स्पष्ट है, ये ट्वीट किया, बताया कि अभी तक का सबसे बड़ा भ्रष्टाचार का घोटाला का क्रोनोलॉजी स्पष्ट है। चंदा दो धंधा लो, चंदा दो प्रोटेक्शन लो, है ना, कितना बड़ा राइम। और इतिहास का सबसे बड़ा घोटाला जो है, है ना।
यही
तो भाई मुझे एक बात बताए कोई कि या ये जो पूरा पैसा आया है इलेक्टोरल बॉन्ड से, वो क्या टू जी के बराबर है, थ्री जी के बराबर है, सी डब्ल्यू जी के बराबर है? कुल मिलाकर करीब 6000 करोड़ रुपए जो है इलेक्टोरल बॉन्ड से आए, है ना। सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा अपने आदेश में? सुप्रीम कोर्ट ने कहा ये इलीगल है। सुप्रीम कोर्ट ने ये नहीं कहा कि इसमें करप्शन इन्वॉल्व है।
अकल चरने चली गई है लोगों की। सुप्रीम कोर्ट के पूरे वर्डिक्ट में कहीं पे भी डायरेक्टली और इनडायरेक्टली सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा है क्या कि यह फर्जीवाड़ा है, घोटाला है, करप्शन है? No, they have said illegal है। क्यों, ये भी समझ लीजिए, वो डिबेट में आप जाइए। वो सुप्रीम कोर्ट इस चीज को देख रहा है कि जो पब्लिक फंडिंग है political parties की, उसमें कोई भी सीक्रेसी नहीं होनी चाहिए।
लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने ये जो जल्दबाजी दिखाई है, एसबीआई को मोहलत नहीं दी गई है, उसको लेकर ये लोग खुश हो रहे हैं।
भाई ठीक है, मूर्खता की कोई उसका कोई सर्टिफिकेट तो हम लोग दे नहीं सकते, लेकिन ये मूर्खता ही है। क्यों? आप इसको सुनिए। चंदा दो धंधा लो, ये घोटाला है, चंदा दो प्रोटेक्शन लो। और क्रोनोलॉजी स्पष्ट है कि चंदा देने वालों पर कृपा की बौछार मोदी सरकार दे रही थी। तो जरा मुझे एक राहुल गांधी बता दे, कांग्रेस पार्टी का कोई भी व्यक्ति बता दे, ये मैं आंकड़ा लेकर के आया हूं इसी पिटीशन का सुप्रीम कोर्ट के फैसले में। 2022 और 23 में कांग्रेस पार्टी को इसी electoral bond से 171 करोड़ रुपए मिले। 171 करोड़ रुपए 2022-23 में। किससे चंदा लिया, किससे धंधा किया, किसको प्रोटेक्शन दिया? Electoral bond से आने वाला पैसा अगर धंधा है, प्रोटेक्शन है, वो घूस है, घोटाला है, तो ये 171 करोड़ रुपए आपके लिए छोटा मोटा अमाउंट होगा कांग्रेस पार्टी के लिए, सोनिया गांधी के लिए, लेकिन ये तो बड़ा अमाउंट है। यही छोड़ दीजिए, 2021-22 में एक साल और पहले 236 करोड़ रुपए, 236 करोड़ रुपए आपको मिले इसी electoral bond से। तो किससे चंदा लिया, किससे धंधा किया, किसको प्रोटेक्शन दिया, कैसे किया, ये तो बता दो। और क्या कृपा की बौछार की? माने बीजेपी को मिल रहा है तो कृपा की बौछार हो रही है, और तुमको मिल रहा है। आप ये समझिए मैंने क्यों कहा कि आईक्यू लेवल इतना, ये बेवकूफों की जमात बिठा रखी है अपने सोशल मीडिया में, विदाउट एनी पॉलिटिकल एक्सपीरियंस।
तो गधों के सरदार बने हुए हैं राहुल गांधी कि कम से कम ये आंकड़े तो बचा के रखते यार कि ये उल्टा पड़ने वाला है। एक साल और पहले चलते हैं, 2019 और 20 में प्रोटेक्शन मनी, ये घोटाला जो, जो पैसे आए वो और भी ज्यादा है, 317 करोड़ रुपए electoral bond से आए। क्यों लिए, क्यों लिया? अभी ये जो भाषण तुमने दे दिया, चंदा लो धंधा दो प्रोटेक्शन लो, चंदा देने वालों के ऊपर कृपा की बौछार, बताओ अभी मैं आऊंगा उसके ऊपर भी। 2018-19 में 383 करोड़ रुपए, अब ये समझ लीजिए मोटा मोटी 6000 करोड़ रुपए जो है electoral bond से आए, 1000 करोड़ के आसपास जो है वो कांग्रेस पार्टी ले ली। अब चंदा आ रहा है तो साइज भी देख लो भाई, तुम्हारे पास जो है जमा पूंजी 50 जो है एमपी है, देश भर में कहीं कोई सरकार वरकार 2-3 जगह है, तो आपको 1000 करोड़ रुपए आ रहा है, हैं?
जी
1000 करोड़ रुपए आपने उठा लिए। तो बीजेपी तो बड़ी पार्टी है, 300 पार, बड़े बड़े राज्यों में।
जी सरकार है।
तो अगर ये कह रहे हो कि ये धंधा है तो धंधा तुम भी कर रहे हो,
हम्म।
ये गंदा है तो गंदगी तुम भी फैला रहे हो। अब जरा मुझे ये बता दो कि इसमें जो 1000 करोड़ रुपए आए हैं उसका भी तो खुलासा होगा। और मैं इसलिए कह रहा हूं कि ये हिंदी तुकबंदी करने वालों से ट्वीट करवाते ये बेवकूफ लोग, जरा सा भी राजनीति की एबीसी, भाई ये जो 1000 करोड़ है उसमें भी तो निकलेगा। और कहीं ये प्रोटेक्शन मनी राजस्थान में 25,000 करोड़ का जो काम दिया गहलोत ने अडानी को, अडानी के बैंक से अगर 1 रुपया भी अगर आ गया तुम्हारे पास तब फिर क्या करोगे, कहां मुंह दिखाओगे? पैसा अंबानी से आ गया तो कहां मुंह दिखाओगे, टाटा से आ गया तो कहां मुंह दिखाओगे? तो बेशर्मी का ये कि ये पराकाष्ठा है। जो पार्टी चीन से पैसे खाती हो, चीन से, चीन की सरकार से, कम्युनिस्ट पार्टी से, चाइनीज एम्बेसी से जो राहुल गांधी पैसे खाता हो, वो ये मुद्दा उठाने के लायक है? आप ये समझिए कितनी बड़ी बेवकूफी है। और किस चीज का वो लोग मना रहे हैं। देखिए मैं एक बात कह रहा हूं, फैसला होना चाहिए, सही फैसला है, सुप्रीम कोर्ट के साथ हूं मैं कि political parties कहां से पैसे उठाती है ये सब पब्लिक को मालूम होना चाहिए।
लेकिन ये राहुल गांधी की मूर्खता में देखिए इतनी बड़ी लिस्ट है, लिस्ट में मैं बता दूं कौन कौन खाया है। तो भाई अगर electoral bond जो है पाप का पैसा है तो तुमने लिया, गलती किया।
जी।
अब जब तुम कह रहे हो ये पाप हो गया, क्या तुम्हारी हैसियत है? क्या तुम में इतनी हिम्मत है कि तुम ये कहो कि भाई हजार करोड़ रुपए हम वापस कर रहे हैं, नहीं चाहिए हमें पाप का पैसा? तो पाप का पैसा भी चाटोगे, हैं? पाप भी करोगे। अब वो कोई हिंदी डिपार्टमेंट वाला, जेएनयू वाला कोई जो है वो तुकबंदी दे दिया, चंदा लो धंधा लो, चंदा दो प्रोटेक्शन लो, वाह तुमने ट्वीट कर दिया बेवकूफी की। को लिस्ट में बता दूं, बीजेपी को भी मिला है, कांग्रेस पार्टी को भी मिला है, ममता बनर्जी, ममता बनर्जी को भी खूब मिला है। 2021-22 में 528 करोड़ रुपए, 2022-23 में 325 करोड़ रुपए। शायद इसलिए परेशान है कि टीएमसी को इतना पैसा आ गया, कांग्रेस को पैसे लोग नहीं दे रहे हैं, वो एक राज्य में सरकार चला रही है, हम लोग इतने जगह। एनसीपी, ये BRS, TDP, YSR Congress, BJD, DMK, Shiv Sena, उसमें तो उद्धव ठाकरे भी थे शिवसेना के, आम आदमी पार्टी, हाँ कट्टर ईमानदार हूं जी। भाई कितने कितने मुंह हैं इन लोगों को।
जी।
आम आदमी पार्टी, जेडीएस, समाजवादी पार्टी, हाँ समाजवादी पार्टी भी खाई है। तुम एक रुपया भी लिए electoral bond से तो वो तुम्हारे पाप का तुम जो है उसको एआईडीएमके, आरजेडी, झारखंड मुक्ति मोर्चा, तो खैर उससे तो क्या एक्सपेक्ट करते हो, एसडीएफ, एमजीपी, जेडीयू, नीतीश कुमार पार्टी, कोई बचा?
जी।
कोई बचा है जो ये कह सकता है? वो गाना याद आ रहा है कि जिसने पाप ना किया वो पापी ना हो, हैं? कोई है इसमें? इस हमाम में सब नंगे, तो पता नहीं क्यों कोई खुशियां मना रहा है। सोनिया गांधी को जवाब देना पड़ेगा। ये राहुल गांधी तो भाग जाएगा पार्टी करने के लिए लंदन। आप ये समझिए कि अगर ये जो पैसा इंडस्ट्रियलिस्ट लोग ही दे रहे होंगे, अब ये खुलासा होगा कि अंबानी से भी कांग्रेस पार्टी, भाई देखिए electoral bond इसलिए उसको सीक्रेट रखा गया था कि भाई ये जानकारी ना मिले, किसी का नाम ना आए, ताकि कोई आपको, माने कोई बिजनेसमैन है, जैसे आप बिजनेसमैन हो, आप एक पार्टी को दे रहे हो तो दूसरी पार्टी आपके साथ कोई बुरा बर्ताव ना करे।
किसी का नाम ना है।
भाई आप ये समझो, ये न्यूसेंस वैल्यू बहुत ज़्यादा है। अभी साउथ इंडिया में एप्पल का एक खुला, ये वामपंथी एसएफआई के गुंडे जो है वो जाकर के वहां तोड़फोड़ मचा दिए। बिजनेसमैन है ना, सौ आदमी जाकर के उसके दुकान पे, उसके इंडस्ट्री पे आप जाकर तोड़फोड़ कर दोगे तो बेचारा वो सब तो ये करेगा नहीं। तो अगर वो पैसे इधर भी दे रहा है तो उधर भी देगा, इधर भी देगा, वो सीक्रेट तरीके से दे रहा है। द ओनली डिफरेंस वाज, पहले भी देता था तो पहले कैश में देता था, अभी ये व्हाइट मनी आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट के जज ने सही फैसला किया, भाई सीक्रेसी मत रखो, लेकिन जज साहब को यह भी बताना चाहिए कि फंडिंग का फिर तरीका क्या हो जो लीगल है। सिस्टम के ऊपर सवाल खड़े करना आसान है, सोल्यूशन निकालना बड़ा मुश्किल है। और अगर चीफ जस्टिस साहब आप कोई एक क्लियर कट फंडिंग का सिस्टम आप सजेस्ट नहीं कर पाए तो आप समझिए कि आप भी जो है इस फैसले में एक पार्टी बन गए। लेकिन जो बात ध्यान करने की है कि सुप्रीम कोर्ट ने सब कुछ कहा, इसको करप्शन नहीं कहा है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद सर समझाने के लिए।
धन्यवाद।
तो एसबीआई ने चुनावी बॉन्ड की डिटेल्स चुनाव आयोग को सौंपने के लिए अपनी अपील में सुप्रीम कोर्ट से 30 जून तक की मोहलत मांगी थी, जिसे सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने एसबीआई की याचिका खारिज करते हुए 12 मार्च तक ब्यौरा देने के निर्देश दिए हैं। हालांकि एसबीआई की तरफ से कहा गया कि चुनावी चंदे की जानकारी को कोड किया गया है, इसे डिकोड करने में वक्त लगेगा। एसबीआई ने गोपनीयता का भी हवाला दिया। हालांकि कोर्ट ने किसी भी तर्क को स्वीकार करने से साफ-साफ इनकार कर दिया है। अब देखना होगा कि आज क्या कुछ होता है। इस पर आप अपनी राय कमेंट कर लिखें। देखते रहिए capital TV. नमस्कार।